नमस्कार, आप देख रहे हैं A1TV का खास कार्यक्रम आज का एजेंडा और आपके साथ मैं हूं आशीष तिवारी। आज का एजेंडा में लोकसभा चुनाव के महासंग्राम को लेकर चर्चा करेंगे और महासंग्राम में लगातार जैसे जैसे मतदान की तारीखें नजदीक आती जा रही है वैसे वैसे ताबड़तोड़ चुनावी जनसभाएं, रोड शो का सिलसिला जारी है, तो वहीं चुनावी मुद्दे भी जोर पकड़ते जा रहे हैं। एक और जहां राहुल गांधी की जनसभा हुई जिसमें युवाओं, पिछड़े, बेरोजगारों की बातचीत की गई, तो वहीं दूसरी ओर पीएम मोदी ने इस बार चुनाव को एक नया रूप देने का प्रयास किया है। बाड़मेर में हुई चुनावी जनसभा में देश की सुरक्षा को लेकर उन्होंने बात कही है, परमाणु हमलों को लेकर पड़ोसी देशों की तुलना की है और गठबंधन पर निशाना साधा है। आइए आपको सुनाते हैं राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा जनसभा में।
आपको आश्चर्य होगा कि हिंदुस्तान के मीडिया के मालिकों की लिस्ट में और सीनियर मैनेजमेंट की लिस्ट में एक पिछड़े वर्ग का व्यक्ति नहीं है, एक नहीं है। मतलब 50% आबादी जिनकी है, जो देश को चलाते हैं, मेहनत करते हैं, उनमें से एक व्यक्ति हिंदुस्तान की मीडिया में आपको नहीं दिखाई देगा। दलित 15%, एक व्यक्ति, एक दलित व्यक्ति आपको मीडिया में नहीं दिखाई देगा। समझिए बात, जितना 24 साल में मनरेगा में जाता है उतना पैसा नरेंद्र मोदी जी ने 15-20 लोगों का कर्जा माफ किया।
राहुल गांधी ने जनसभा में पिछड़ों की बात की, तो वहीं अब आपको सुनाते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने परमाणु हथियारों को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इंडी गठबंधन में जो दल शामिल हैं वो देश के परमाणु हथियारों को समाप्त करने की बात कर रहे हैं। आइए आपको सुनाते हैं बाड़मेर की सभा में क्या कुछ कहा पीएम मोदी ने।
ये इंडिया अलायंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए हैं, ये इनके मैनिफेस्टो में भी नजर आता है। कांग्रेस के मैनिफेस्टो में तो बंटवारे की गुनहगार मुस्लिम लीग की छाप नजर आती है। अब इंडी अलायंस में शामिल एक और दल ने देश के खिलाफ बहुत खतरनाक ऐलान किया है।
उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में लिखा है, जिस पोखरण की धरती ने भारत को परमाणु शक्ति से संपन्न किया, अब इंडिया अलायंस का कहना है कि हम भारत के परमाणु हथियार नष्ट कर देंगे, दरिया में डुबो देंगे। भारत जैसा देश जिसके दोनों तरफ पड़ोसियों के पास परमाणु हथियार हो, क्या उस देश में परमाणु हथियार समाप्त करना, इसकी सोच ये समाप्त करना चाहता है इंडिया अलायंस। क्या परमाणु हथियार समाप्त होने चाहिए? मुझे सबका जवाब चाहिए, क्या परमाणु हथियार समाप्त होने चाहिए? क्या परमाणु हथियार समाप्त होने चाहिए?
तो देश में परमाणु हथियारों के समाप्त होने की चर्चाएं चुनावी मुद्दा बन चुकी है। चुनावी जनसभाओं में परमाणु हथियार को लेकर भी निशाना साधा जा रहा है। आज का एजेंडा में चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कांग्रेस से प्रवक्ता राजेंद्र आर्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो वहीं बीजेपी से डॉक्टर चेतन राजपुरोहित जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात करूंगा राजेंद्र आर्य जी आपसे। प्रधानमंत्री मोदी ने बाड़मेर की सभा में कहा है कि आपकी पार्टी के साथ जो गठबंधन में पार्टियां हैं, इंडी गठबंधन में शामिल जो पार्टी है, वो देश के परमाणु हथियारों को मिटाने की बात करती है। ये चुनाव किस दिशा में जा रहा है, किस नजर से आप देखते हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, जहां तक प्रधानमंत्री जी की बात है तो प्रधानमंत्री जी झूठ बोलते हैं, तथ्यों को तोड़ मरोड़ के पेश करते हैं और इनका चाल, चेहरा और चरित्र इससे जाहिर होता है। ये दोहरा चरित्र जीते हैं और एक तरफ ये कहते हैं कि साहब इनके घोषणा पत्र पर मुस्लिम लीग की छाप है, तो मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि मुस्लिम लीग के साथ में श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने आ, मतलब बंगाल में भी सरकार बनाई थी आज़ादी से पहले और सिंध में भी बनाई थी, तो ये कम से कम अपना इतिहास तो पढ़े और अपने अतीत में झांक कर तो देखें। और इनके जो सांसद हैं अनंत हेगड़े, उन्होंने कहा, फिर उसके बाद में Rajasthan से जो नागौर से प्रत्याशी ज्योति मिर्धा है, उन्होंने कहा कि हम जब हमारे को प्रचंड बहुमत आएगा तो हम आ, मतलब संविधान को बदल देंगे। तो आज आप देखिए ना, जो संविधान इस देश की आ, मतलब 140 लोगों की सुरक्षा की गारंटी है, लोकतंत्र की गारंटी है, उस संविधान को बदलने की ये बात करते हैं। और एक तरफ मैं बताना चाहता हूँ, ये बार बार ध्रुवीकरण की बात करते हैं, किस तरीके से इस चुनाव को मोड़ना चाहते हैं, दस साल में इन्होंने क्या काम किए उस पर ये चर्चा नहीं करना चाहते। लेकिन आशीष जी, मैं बताना चाहता हूं कि इस वक्त जो इन्होंने इलेक्ट्रल बॉन्ड के माध्यम से चंदा लिया, उसके अंदर बीफ एक्सपोर्टर से 250 करोड़ रुपए का चंदा भाजपा के पास में आया है। तो आज भाजपा के लोग इस तरीके की बातें करते हैं और आज भाजपा के लोग या आरएसएस के लोग ये मीडिया में आकर ये कहें तो सही ना कि वो आ, मांस भी नहीं खाते हैं और वो मछली भी नहीं खाते हैं। ये कहने की हिम्मत है क्या उनके अंदर? आज वो दोहरा चरित्र जीते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी जो देश के प्रधानमंत्री भी रहे और भाजपा के पहले प्रधानमंत्री थे, वो खुद कहते थे कि मैं मछली का सेवन करता हूं। तो आज ये बार बार उस चीज को वहां से, और कोई क्या खाएगा क्या नहीं खाएगा इसमें ये चर्चा का विषय है ही नहीं। आप ये बताइए ना कि आपने दस साल में क्या किया। आपने दस साल में दस करोड़ मतलब दो करोड़ रोजगार प्रतिवर्ष देने की बात की थी, लेकिन आप दे नहीं पाए। सौ दिन में महंगाई करने कम करने की बात की थी, आप कम कर नहीं पाए। आज बीस रुपए किलो जो आटा था वो आज चालीस रुपए किलो बिकता है। तीस रुपए किलो वाला दूध आपके छियासठ रुपए लीटर के हिसाब से बिकता है। कोई भी दाल जो साठ रुपए होती थी वो दो सौ दस रुपए किलो के हिसाब से है।
देखिए
तेल के भाव, तमाम चीज, और जो खाद्य पदार्थ है जो आम जन के यूज की बात है, गुड़ है, दही है, छाछ है, मछली है, इन सब पे इन्होंने जीएसटी लगा दिया। तो आम आदमी के खाने की चीजों पे जीएसटी लगा दिया। और दूसरी तरफ कहते हैं नहीं साहब हम अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दे रहे हैं, मुफ्त राशन दे रहे हैं।
चेतन जी, चेतन जी,
तो ये तो आपकी विफलता का सबसे बड़ा सबूत है कि आपने जो पचपन करोड़ लोग थे उनको बढ़ाकर अस्सी करोड़ कर दिया, तो आपने पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी की रेखा के नीचे पहुंचाया है। आप ये झूठ मत बोलिए कि आपने पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी से उबारा है।
बिल्कुल चेतन जी, क्या कहेंगे जिस प्रकार से राजेंद्र जी ने आरोप लगाया है कि बीजेपी का चेहरा, चाल, चरित्र दोहरा है और कहते क्या हैं करते क्या कुछ और हैं, क्या कहेंगे इस बात को लेकर?
यही तो समस्या है कांग्रेस की। कांग्रेस की समस्या मूल यही है। राहुल गांधी जी जो बोलते हैं भारत की जनता गंभीरता से लेती ही नहीं है। भारत की जनता गंभीरता से उस व्यक्ति को लेती है जिसके कहने में सत्य हो और जमीन पर जिसने काम किया हो और जनता को जिसने राहत पहुंचाई हो। मेरे को बड़ा दुख होता है। पिछले पाँच साल से मैं कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं के जब स्टेटमेंट देखता हूँ, विकास की बात नहीं करते हैं। कोई ये नहीं कहते कि हमने ये किया, पैंसठ साल में किया तो भी बताइए हमने पैंसठ साल में ये किया। लेकिन बात क्या करेंगे, संविधान खतरे में है, लोकतांत्रिक संस्थाएं खतरे में है, ईवीएम खराब है, चुनाव आयोग खराब है, नहीं करना चाहिए। अपने अपना एजेंडा बताए, अपने किस बात पे हम लोग आप लोग आगे आएंगे, क्या आपका रोड मैप होगा, क्या आपका विकास का एजेंडा होगा, किस प्रकार से आप भारत की जनता को राहत देंगे, इनके बारे में अगर चर्चा करें तो मेरे को लगता है कांग्रेस का ज़्यादा ठीक रहेगा। पहली बात। दूसरी बात, कांग्रेस वर्तमान समय में क्या कर रही है, वो अपने सहयोगी दलों से बुलवा रही है, खुद नहीं बोल रही है। डीएमके के नेता बोलते हैं सनातन एक डेंगू है, मलेरिया है, इसको खत्म करना है। किसने बोला? बीजेपी के नेताओं ने नहीं बोला, डीएमके के नेताओं ने बोला और कांग्रेस उनको समर्थित करती है। लालू यादव परिवारवाद के परिवारवाद के बारे में बोले, बीजेपी ने कभी अपना एजेंडा ना चलाया ना सेट किया। बीजेपी केवल विकास की बात करती है और कांग्रेस बार बार घूम, अब आज की बात बता रहा हूं आपको मैं, आज परमाणु हथियार नष्ट करने की बात किसने की है और क्यों की है और किसको खुश करने के लिए की है? अब खान पान की बात तो कहीं एजेंडा में है ही नहीं। खान पान तो जो जिसको जचे वो खाए, कौन मना करता है उसको। लेकिन अपने घोषणा पत्र में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट किसी एक वर्ग को खुश करने के लिए तुष्टिकरण की राजनीति के तहत जो पार्टी अपना एजेंडा सेट करना चाहती है वो अब फेल हो गया है। 400 से 40 पर इसीलिए हुए कि हमारे माइनॉरिटी के भाई भी समझ गए हैं, उनको भी पता चल गया ये पार्टी धोखा देने वाली पार्टी है और भारत की जनता और Rajasthan की जनता इस बात को समझ चुकी है। इसी कारण से कांग्रेस आज, और एक लास्ट बात, एक लास्ट बात कह के खत्म करूंगा, आपको एक बड़ी आश्चर्यजनक चीज बता रहा हूं।
बिल्कुल, लेकिन राजेंद्र जी। जी। जी।
भारत में कांग्रेस दो सौ सैंतीस सीटों पे चुनाव लड़ रही है। आप देखिए, बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर चाहिए। जो पार्टी ये मान के चलती है पहले से ही कि हमारे पास बहुमत नहीं आएगा, हम चालीस सीटें जो है उससे भी कम जाने, इसलिए पूरे कैंडिडेट ही नहीं उतारे मैदान में।
जी
पूरे कैंडिडेट उतारने की एक राष्ट्रीय पार्टी जिसने पैंसठ साल शासन किया इस देश पे, जो एक बीएपी पार्टी Rajasthan की एक छोटी सी पार्टी डूंगरपुर और बांसवाड़ा में दो एमएलए, उनके साथ किस प्रकार का सिस्टम डेवलप हुआ इस लोकसभा चुनाव आपने आशीष जी देखा होगा, किस प्रकार से इनके दो प्रत्याशियों को इन्होंने भगाया वहां पर फोन करके, और भगाया तो भगाया, फिर वो भी तगड़े थे, उन्होंने जालोर से अपने प्रत्याशी को भगा दिया।
बिल्कुल
तो इस प्रकार के घटनाक्रम तब घटित होते हैं जब कोई पार्टी अप्रासंगिक हो जाती है और अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ने।
बिल्कुल, चलिए ये चलिए मान लेते हैं, लेकिन जो मुद्दा ये बता रहे हैं कि जो आटा दाल के भाव हैं वो बढ़ा दिया आपने, दस साल आपने राज किया और राज कर करके आपने दूध के, दही के, छाछ के, आटे के, दाल के, सबके दाम बढ़ा दिए।
बिल्कुल आता हूं इस बात पे। महंगाई का इंडेक्स देखिए आप 2014 से पहले का, गैस सिलेंडर का रेट देखिए 2014 से पहले का, 2014 में गैस सिलेंडर का क्या रेट था, आज क्या रेट है, सब्सिडी दे रहे हैं साढ़े चार सौ सिलेंडर की हम लोगों ने बात की है। दूसरी बात बताता हूं, भारत की जनता और Rajasthan की जनता जब मत देने के लिए अंदर जाती है, पूरा नाप तोल के समझ कर मत देती है अपना। और वो मत देते समय मैं आपको एक नई चीज बताता हूं आशीष जी, विधानसभा और लोकसभा के जो मतों का प्रतिशत है, कांग्रेस के 35 प्रतिशत मत है, बीजेपी के चौपन फिफ्टी नाइन प्रतिशत मत है। ये जो 24 परसेंट मत जो भारत की जनता लोकसभा चुनाव में देती है केंद्र की सरकार बनाने के लिए, वो इसलिए देती है कि माननीय प्रधानमंत्री जी पर भारत की जनता को, Rajasthan की जनता को विश्वास हो गया है कि यही व्यक्ति इस Rajasthan का भला कर सकता है, यही दे व्यक्ति देश को सशक्त नेतृत्व दे सकता है।
जी।
और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है जिस प्रकार से कांग्रेस के अंदर भगदड़ मची है, जिस प्रकार से कांग्रेस के नेता छोड़ छोड़ के बीजेपी में आ रहे हैं और वो आकर के क्या कह रहे हैं, सबसे बड़ी बात आशीष जी है, वो कह क्या रहे हैं, स्टेटमेंट क्या है, वो कह रहे हैं हमारा नेतृत्व सक्षम नहीं है, हमारी पार्टी में इतनी गुटबाजी है कि हमारा वहां रहना असंभव हो गया है। क्योंकि कार्यकर्ता जब सार संभाल नहीं होती है, कार्यकर्ता की इज्जत नहीं होती, तो कार्यकर्ता भगता है वहां से। और एक भगदड़ मचने का कारण है अक्षम नेतृत्व, राहुल गांधी जी पे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को विश्वास नहीं रहा है, कांग्रेस के नेताओं को विश्वास नहीं रहा है, और जब पार्टी के नेतृत्व पर विश्वास खत्म हो जाता है वो पार्टी अपना अस्तित्व खोने लग जाती है।
ठीक है, ठीक है राजेंद्र जी, बिल्कुल। राजेंद्र जी, जिस प्रकार से बातचीत की जा रही है कि भगदड़ मची हुई है पार्टी में, नेतृत्व को लेकर के असंतोष जो पार्टी के नेता हैं उनमें नजर आ रहा है, जो छोड़ छोड़ करके बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, पहले तो ये जवाब देना जरूरी है कि गैस सिलेंडर 2014 से पहले साढ़े तीन सौ रुपये का मिलता था, उसके साथ में सब्सिडी भी मिलती थी। आज गैस सिलेंडर करीबन नौ सौ के आसपास है और ये करीबन ग्यारह सौ रुपये तक भी पहुंचा था। तो आज यहाँ ये कहना कि साहब महंगाई नहीं है, अरे भाई किसको आप बरगला रहे हो। दूसरा ये कहना चाहते हैं कि भाई परमाणु विस्फोट के लिए कह रहे हैं, अरे इस देश का पहला परमाणु विस्फोट अमेरिका को आंखें दिखाकर इंदिरा गांधी ने किया था पोखरण के अंदर 1974 के अंदर, और दूसरा परमाणु विस्फोट भी अटल जी के टाइम में हुआ था। तो अटल जी ने विस्फोट करने के बाद में यह कहा था कि इस परमाणु विस्फोट का श्रेय पूर्ववर्ती नरसिम्हा राव सरकार को दिया जाना चाहिए, क्योंकि उनकी पूरी तैयारी थी और उसी तैयारी को हमने आगे बढ़ाया।
वो ठीक है, लेकिन जो आपके साथ जो गठबंधन में पार्टियां जा रही है वो जो बयान दे रही है वो बयान चर्चा का विषय बन रहे हैं चुनाव में।
ये ये सुन सुनिए सुनिए मैं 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 उसी उसी पे उसी पे ही आ रहा हूं। ये बार बार झूठ बोलते हैं, हर चीज को तोड़ मरोड़ के पेश करते हैं। बयानों को लेकर क्या बात करनी, वो गठबंधन है, उन्होंने बात कही, उस बात का कोई वो नहीं है। लेकिन मेन मुद्दा यह है कि आज भाजपा इतनी दरिद्र है, इतनी जीर्ण श्रीर्ण है कि भाजपा कहती है, एक तरफ तो अपने आप को कैडर बेस्ड पार्टी कहती है, कहती है दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, जबकि ये मिस्ड कॉल वाली पार्टी है, इनके पास में वो नहीं है। फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि 2014 में जब ये लड़े थे तो 100 सांसद इन्होंने दूसरी पार्टियों से लेकर चुनाव लड़ा है। अभी भी इन्होंने जो टिकट दिए वो भी दूसरी पार्टी से आए लोगों को ही दिए। इनके पास में खुद का नेता ही नहीं है, खुद का कैडर ही नहीं है, और ये कार्यकर्ताओं को कहते हैं, इनका कार्यकर्ता सिर्फ दरी पट्टी बिछा रहा है और यहां से दूसरे लोग आ रहे हैं और वो वो बड़े आशंकित है। वो कहते भी हैं इनको, अमित शाह को भी कहते हैं कि साहब ये आ रहे हैं, हमारा क्या होगा। तो आज यहां पर यह पूछने की बात है कि भाजपा पूरी तरीके से मतलब अपने आप को कैडर बेस्ड पार्टी कहती है, अपना कहती है कि साहब आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे, लेकिन आज तक मोदी जी के राज में 10 साल के अंदर भाजपा खुद एक राजनीतिक दल के रूप में आत्मनिर्भर नहीं बन पाई है, क्योंकि उसको दूसरे दलों के ऊपर वो करना पड़ता है। प्रधानमंत्री जी मतलब जम्मू में जाके कहते हैं कि साहब मैं पूर्ण राज्य का दर्जा दूंगा। अरे कितने महीनों से वहां पे सोनम वांगचुक आपके लेह लद्दाख के अंदर भूख हड़ताल पे बैठे, हजारों लोगों की भीड़ के साथ में, किसी मीडिया चैनल ने भी नहीं दिखाया और प्रधानमंत्री की तरफ से कुछ भी नहीं कहा गया। मणिपुर के अंदर क्या हुआ, प्रधानमंत्री एक शब्द नहीं बोले। मणिपुर के अंदर तीन महिलाओं के साथ गैंग रेप होता है, उनको नग्न घुमाया जाता है और सैकड़ों लोगों की हत्याएं कर दी जाती है। मणिपुर दो हिस्सों में बढ़ जाता है, एक हिस्से में एक गुट है, दूसरे हिस्से में वो है, उनके मुख्यमंत्री पे कोई कार्रवाई नहीं की जाती। प्रधानमंत्री पूरे देश में घूम घूम के कह रहे हैं अरे आप मणिपुर भी तो भारत का हिस्सा है, वहां जाके भी तो बात करो। अरुणाचल प्रदेश में चीन ने अतिक्रमण कर लिया, आपके लेह लद्दाख में चीन ने अतिक्रमण कर लिया, और कहते थे गलवान घाटी के अंदर ना कोई घुसा हुआ है ना कोई घुसा हुआ है। अरे नहीं घुसा हुआ तो फिर हमारे सैनिक कैसे मारे गए? आज इस बात के ऊपर कहना पड़ेगा कि आज ना तो प्रधानमंत्री को सेना की फिक्र है, ना किसानों की फिक्र है, ना युवाओं की फिक्र है। जो वादे युवाओं से किए थे, किसानों से किए थे, गृहिणियों से किए थे, महिलाओं से किए थे, आदिवासियों से किए थे, दलितों से किए थे, किसी वादे को पूरा नहीं किया गया। ना तो रोजगार दे पाए, ना महंगाई को थाम पाए, और ना ही इस देश के जो अन्नदाता किसान है उसके आंसू पहुंच पाए। तो ये सरकार पूरी तरीके से पूंजीपतियों के जेब की जेब के अंदर है, उनके हाथ की कठपुतली है। वो चाहते हैं जैसे होता है देश के अंदर जो आर्थिक विषमता जिस तरीके से बढ़ी है, जिस तरीके से बिलियनियर बढ़े हैं, वो अपने आप में चिंताजनक है। एक तरफ गरीबी बढ़ रही है, दूसरी तरफ कुछ लोग इतने मतलब पैसे वाले हो गए कि उनका दुनिया के अंदर नाम होता जा रहा है। तो आज गरीबी में आप नंबर वन हो रहे हो पूरे देश के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर, और अमीर भी आपके बढ़ रहे हैं। तो ये जो आर्थिक असमानता बढ़ी है ना, ये इस देश की सबसे बड़ी चिंता है, क्योंकि आर्थिक कुप्रबंधन और आर्थिक गलत आर्थिक नीतियों की वजह से पूरा का पूरा, चाहे नोटबंदी के माध्यम से पैसे काले धन को मतलब ये जो किया गया, और इलेक्ट्रल बॉन्ड में भी सिर्फ और सिर्फ उन कंपनियों ने जिनका पैसा नहीं था, जिनके पास में तीन साल पुरानी कंपनी भी नहीं थी, उन्होंने भी सौ करोड़ से ज्यादा का चंदा दिया।
बिल्कुल, चलिए चलिए, जवाब जवाब ले लेते हैं चेतन जी से।
तो ये तो नियम है ना कि कोई भी कंपनी तीन साल पुरानी होनी चाहिए। उसके अलावा जिन लोगों के ऊपर ईडी इनकम टैक्स के छापे पड़े, उन कंपनियों से भी आ, मतलब इन्होंने चंदा लिया है और उनको चंदा लेने के बाद में चौदह चौदह हजार करोड़ के टेंडर दे दिए।
बिल्कुल
तो ये जो भ्रष्टाचार है ना, हमारी मतलब सुप्रीम कोर्ट से और मतलब इस सरकार से वो मांग है कि उन तमाम लोगों के ऊपर ईडी की जांच होनी चाहिए जिन लोगों ने गलत तरीके से भाजपा को चंदा दिया।
ठीक है चेतन जी, बिल्कुल, वो जांच चार जून के बाद में शायद आपके हाथ में आ सकती है, आप भी जांच करवा सकते हैं।
नहीं नहीं, इसके इसका तो तय है, इसका तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हमने कहा ना कि अगर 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 जैसे जनता जनता हमें फैसला देगी तो ये तमाम लोग जेल के अंदर होंगे।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है, जवाब लेते हैं चेतन जी। बिल्कुल आपकी सत्ता आएगी आप आपके पास में, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए चेतन जी, जिस प्रकार से आरोप लगाया गया है कि चीन भारत देश की सीमाओं में घुस रहा है और आपकी सरकार कुछ नहीं कर पा रही है, और साथ ही साथ बात करें कि कुप्रबंधन, वित्तीय कुप्रबंधन के चलते देश गर्त में चला जा रहा है।
आरोप लगाना चाहिए, विपक्ष का काम है, प्रश्न उठाना चाहिए सरकार के ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ पैदा होती है आशीष जी? दिक्कत वहां पैदा होती है जब इस देश की सेना को गली का गुंडा कहा जाता है कांग्रेस के नेता के द्वारा। दिक्कत वहां पर पैदा होती है जब पुलवामा अटैक के ऊपर सबूत मांगे जाते हैं।
दिक्कत वहां पैदा होती है जब बालाकोट एयर स्ट्राइक पर सबूत मांगे जाते हैं और सेना का मनोबल को तोड़ने का काम किया जाता है, वो दिक्कत है। और ये भारत की जनता, भारत के नागरिक कभी भी इस बात को सहन नहीं कर सकता किसी भी पार्टी के द्वारा कि वो सेना का अपमान करे। उस देश की जो ताकतवर सेना, जिस प्रकार से माननीय प्रधानमंत्री जी ने राफेल के ऊपर किसने प्रश्न उठाए, क्यों माफी मांगी सुप्रीम कोर्ट में जाकर के, ये सारे प्रश्न भारत की जनता अच्छी तरीके से जानती है। प्रश्न उठाइए, हम तो हम तो स्वागत करते हैं, लेकिन माफी नहीं मांगनी पड़े ऐसे काम ही मत करिए। दूसरा बात, राष्ट्रवाद इस देश का सबसे बड़ा मुद्दा वर्तमान में राष्ट्रवाद है। राष्ट्र को प्रेम करना चाहिए और राष्ट्र के खिलाफ जो बोलेगा केवल मत प्राप्त करने के लिए, उसके साथ जनता वही करेगी जिसको चालीस पे चार, चार सौ से चालीस पर लाने वाली जनता है, वो चालीस से चार पे भी लाने की क्षमता रखती है, क्योंकि भारत की नागरिक नागरिक में बड़ी ताकत है मतदाताओं में। और अभी तक कांग्रेस पार्टी समझ नहीं पाई है कि आप लोग मत करिए, आप देश को विकास के राह पे ले जाइए। और, और तो और अभी आर्थिक मुद्दों पे बात की, जिन जिन यशस्वी प्रधानमंत्री ने इस देश को पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना दी, उसके बारे में अगर कोई पार्टी प्रश्न करे तो भारत की जनता हंसती है। वो देखती है कि विरोध करने के लिए विरोध करना ठीक है, लेकिन झूठ के आधार पर विरोध करना, इसीलिए चौबीस प्रतिशत मतों का जो अंतर बना है Rajasthan के अंदर, इसका मूल कारण है कि भारत की जनता फैसला करती है कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी अपने भाषण में कहते हैं, स्पीच देते हैं, वो अपनी योजनाएं गिना रहे हैं। उन्होंने किसानों के लिए क्या किया, उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना की बात करते हैं, उज्ज्वला योजना की बात करते हैं, हर घर नल योजना की बात करते हैं, प्रधानमंत्री सड़क ग्रामीण सड़क योजना की बात करते हैं, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की बात करते हैं, प्रधानमंत्री रेडी ठेली वेंडर्स के लिए सम्मान निधि की बात करते हैं, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की बात करते हैं, युवाओं को स्टार्टअप के लिए शुरू किया। और एक बात और कहना चाहता हूं, माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था इस देश का युवा नौकरी देने वाला बने, नौकरी लेने वाला नहीं बने। और युवा के अंदर ये ताकत जब पैदा होगी, एक युवा का जब इंडस्ट्री स्थापित करेगा, छोटा उद्योग स्थापित करेगा, तो युवा दस लोगों को नौकरी देगा। और प्रधानमंत्री का ये सपना है। और तीसरी बात कहता था बेरोजगारी पे, बेरोजगारी पे आप देखिए ईपीएफ के आंकड़े, ईपीएफ क्या है, एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड है। जिस प्रकार से 16 करोड़ लोगों कर्मचारियों का ईपीएफ खाता खुला है, ये अपने आप में साबित करता है इस देश की राजनीति में राजनेताओं को कहना चाहता हूं कि ईपीएफ खाता कर्मचारी का तभी खुलता है जब कर्मचारी लगता है काम पर। बिना काम पे लगे हुए किसी भी व्यक्ति का ईपीएफ खाता नहीं खुलता है।
बिल्कुल, चलिए राजेंद्र जी, जिस प्रकार से बातें की गई है, चेतन जी ने कहा है कि सबसे बड़ी युवाओं को एक दिशा देने का काम पीएम मोदी ने किया है, एंटरप्रेन्योरों ने बनाया गया है और रोजगार देने वाला बने युवा, ये तमाम काम किए जा रहे हैं। विश्व की पांचवी शक्ति बना करके, आर्थिक शक्ति बना करके देश को खड़ा किया है और आप आरोप लगा रहे हैं कि देश को गर्त में ले गए हैं, वित्तीय कुप्रबंधन रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, देश भारत 21वीं सदी का सबसे युवा देश है और औसत आयु अट्ठाईस वर्ष है। 28 वर्ष के युवाओं में जो औसत आयु है वो पूरे दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है। वहाँ पर 42 परसेंट बेरोजगारी है और इस देश के अंदर इस वक्त 45 वर्षों की सबसे बड़ी बेरोजगारी की समस्या है। ये बार बार बात कहते हैं साहब युवाओं को दिया, अरे भाई युवाओं को आपने किसको दिया? आप 16 करोड़ कहते हो, लेकिन मुझे बताओ तो सही, एक डिपार्टमेंट तो बताओ जिसके अंदर आपने रोजगार दिए हो। दूसरा, ये अग्निवीर योजना लेके आए। अग्निवीर योजना के अंदर आपको पता है हमारे सेना का मनोबल कितना टूटा। आज एक सैनिक भर्ती होता है 16 साल की उम्र में, 17 साल की उम्र में, 21 साल में वो आउट ऑफ सर्विस आ जाता है। 21 साल के अंदर वो रिटायर हो रहा है और उसको कुछ भी नहीं मिलेगा, ना तो पेंशन मिलेगी, ना उसको एक्स सर्विसमैन का मिलेगा, ना उसको शहीद का दर्जा मिलेगा, ना उसको सीएसडी की फैसिलिटी मिलेगी। तो आज यहां पर ये इतना बड़ा डिस्पैरिटी, आज पूरे मतलब सेना के अंदर इतना बड़ा रोष है और हमारी अग्निवीर में जो बेरोजगार लोग हैं उनमें इतना बड़ा रोष है। पुलवामा के शहीदों के नाम पर वोट मांगे, अरे भाई थोड़ी तो शर्म आनी चाहिए थी शहीदों की शहादत पे वोट मांगते वक्त। अग्निवीर के अंदर आपने किया। फिर मैं पूछता हूं कि ये बार बार कहते हैं कि साहब हमने इतना विकास कर दिया, अरे विकास कर दिया तो आप विकास के मुद्दे पे वोट मांगो तो सही ना। आप बार बार धार्मिक ध्रुवीकरण पे जाके बात करते हो, आप खान पान पे जाके बात करते हो, आप मंदिर मस्जिद पे बात करते हो, आपके पास में विकास का कोई एजेंडा नहीं। चीन के साथ में हमारा जो व्यापार है 10 साल के अंदर जबरदस्त तरीके से बढ़ा है। एक तरफ चीन से आप कहते हो कि साहब आप चीन के सामने आंख उठाने की हिम्मत नहीं कर पा रहे हो, और दूसरी तरफ आप एक तरफ कहते थे कि आंख में आंख डाल के बात करूंगा, छप्पन इंच का सीना है। अरे वो छप्पन इंच का सीना कहां गया जब आपने चीन के साथ में इतना व्यापार किया? और ट्रेड डिफिसिट जो हमारा चीन के साथ है 100 अरब डॉलर से भी ज्यादा का है, तो वो अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है।
चेतन जी, चेतन जी कुछ कहना चाहते हैं? चीन चीन से व्यापारिक रिश्तों को लेकर एक जवाब ले लेते हैं।
इसके ऊपर इसके ऊपर
जी बस एक लाइन एक लाइन का जवाब दूंगा।
चेतन जी, हाँ बिल्कुल।
आशीष जी, बड़ा आश्चर्य होता है मेरे को, जो पार्टी चीन से चंदा लेती है, चीन में जाकर के मीटिंग करती है, विपक्षी दल के नाते करना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। जिस पार्टी का युवा नेता चाइना के दूतावास में जाकर रात को मिलता है, वो पार्टी आज हमारे ऊपर आरोप लगाती है चाइना के बारे में। आप अपने गिरेबान में झांक के देखिए, चाइना से चंदा लेने वाली पार्टी कांग्रेस, कभी ऐसा नहीं हो सकता।
ये तो एक्सपोर्टर से चंदा लेने वाले हैं,
अब आता हूँ इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात की हमारे मित्र ने, इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात की, बहुत जोरदार बात बताता हूँ आपको।
गौ माता के हथियारों से चंदा आप लेते हो।
चौदह सौ करोड़ रुपए कांग्रेस ने लिए हैं, जिस पार्टी के केवल, मैं आता हूं, मैं तो बता रहा हूं, मैं तो बता रहा हूं, खुद बता रहा हूं, मैं तो खुद बता रहा हूं, मैं तो खुद बता रहा हूं।
आपने कितने लिए? आपने कितने लिए तो बताओ ना। आपके तो आठ हजार से ज्यादा करोड़ लिए हैं, आपने आठ हजार से ज्यादा करोड़ लिए हैं, आप हमारे चौदह सौ करोड़ पे जांच करा लो ना भाई।
ती, तीन सौ तीन सांसदों, तीन सौ तीन सांसदों की पार्टी छह हजार करोड़ रुपए लिए और चालीस सांसदों की पार्टी चौदह सौ करोड़ लिए और आज कह रहे हैं ईबीएस खराब है, ईबीएस खराब है तो पैसा क्यों लिया, पैसा क्यों लिया?
हमारे पास में जांच एजेंसी थोड़ी है, ईडी हमारे पास में नहीं, इनकम टैक्स हमारे पास में नहीं, सीबीआई हमारे पास में नहीं। आप आप उनको डरा डरा के चंदा वसूली कर रहे हो। आपने हफ्ता वसूली करी है, आपने हफ्ता वसूली करी है उनसे, आपने उनसे हफ्ता वसूली करी है, पता है आपको?
ईबीएस अगर खराब था, ईबीएस खराब था तो पैसा नहीं लेना चाहिए था कांग्रेस पार्टी को।
आपने हफ्ता वसूली करी है, आपने एक्सटोर्शन किया है। ईडी ईडी का फुल फॉर्म हो गया एक्सटोर्शन डिपार्टमेंट, कि किसी को धमकाओ और उससे पैसा वसूल कर लो।
कांग्रेस पार्टी को पैसा लेने का मतलब है कि ईबीएस को स्वीकार किया था। ईबीएस ईबीएस को स्वीकार करने का मतलब है कि आपने चंदा क्यों लिया चौदह सौ करोड़ रुपए?
तो ये ईडी एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट हो चुका है। तो अरे तो आप तो बताओ ना, आपने कैसे दिया?
आप मना कर देते हम नहीं लेंगे, ईबीएस खराब है। आप कहते हैं वहां पे ईबीएस से चंदा आप नहीं लेंगे, खराब है, क्योंकि जो पार्टी टेबल के नीचे से चंदा लेती थी पैंसठ साल तक, पैंसठ साल तक, पैंसठ साल तक उनको माननीय प्रधानमंत्री जी ने ब्लैक एंड व्हाइट में, ठीक है, मान, माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेश का हमने पालन किया और पालन करेंगे, क्योंकि हम लोकतांत्रिक संस्थाओं पर विश्वास करते हैं।
छोड़िए वो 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 चीज कौन लेता है, कौन लेता है? आपने लिया सबसे ज्यादा चंदा, भ्रष्टाचार के सबसे ज्यादा आरोप आपके ऊपर है। कोई ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं है। जब किसी कंपनी से ईडी का छापा पड़ता है, उससे चंदा लिया और उसके बाद में उसको चौदह हजार करोड़ का टेंडर दे दिया जाता है, तो इसको आप क्या कहेंगे?
लेकिन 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 आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये स्थिति लाके खड़ी की है देश के सामने कि देने वाले का भी पता चल रहा है और लेने वाले का भी पता चल रहा है, दोनों का।
प्रधानमंत्री जी पूरी तरीके से इलेक्ट्रोल बॉन्ड के ऊपर एक्सपोज हो चुके हैं, उनकी पोल खुल चुकी है और जनता जब सरकार बदलेगी ना, ये लोग जेल में होंगी।
जनता इसीलिए तो वो तो बदलनी नहीं है, वो तो पचास साल भी इंतजार करोगे तो नहीं बदलेगी।
मीसा भारती ने बिल्कुल सही कहा। वो ये देखिए चौरासी के अंदर सिर्फ दो थे, इतना अहंकार मत
कांग्रेस नहीं आनी है, कांग्रेस ही नहीं आने है।
चलिए
पालिए, किसी दिन आप भी सड़क पे
ये तो
चलिए चलिए, आप
आ जाएंगे। और जब
ये तो हसीन सपने हैं मुरारी।
दोनों के दावे हैं, आप दोनों के अपने अपने दावे हैं, अपने अपने वादे हैं। क्या गुल खिलाती है जनता, क्या फिर से भाजपा को सत्ता सौंपती है या फिर विपक्ष को सत्ता पे लाके बैठाती है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। चार जून का इंतजार करना होगा। आज की इस चर्चा में आप दोनों मेहमान शामिल हुए, चेतन राजपुरोहित जी और राजेंद्र आर्य जी, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज का एजेंडा में हमने चर्चा की देश के विभिन्न मुद्दों की, चुनावी सभाओं में की जाने वाली चर्चाओं की। कल किसी और मुद्दे के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।